दोस्तों, मेरे पास काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि वो बोलते हैं हम बहुत ज़्यादा upi Transaction करते हैं तो ऐसा करने से क्या हमको Income Tax पे करना पड़ेगा या फिर हमारे पास Income Tax की तरफ से नोटिस आ सकता है क्या, या किसी भी प्रकार की ज़्यादा ऑनलाइन पेमेंट यूज़ करते हैं तो हमारे पास किसी भी तरीके का ऑनलाइन पेमेंट यूज़ करने से Income Tax में प्रॉब्लम हो सकता है क्या। तो आज की इस video में हम बात करेंगे एक साल में यूपीआई से ट्रांजैक्शन करने की कितनी लिमिट है, एक साल में आप कितना पैसा सेंड कर सकते हैं, कितना पैसा रिसीव कर सकते हैं, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और अगर आपने उस लिमिट से ज़्यादा पैसा ट्रांसफ़र या फिर रिसीव कर दिया है तो उसका सॉल्यूशन भी इस video में आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हैं banking Baba यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज की इस video को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं आप अपने बैंक अकाउंट से कितना पैसा भेज सकते हैं ताकि आपको Income Tax की तरफ से कोई भी नोटिस ना आए। तो देखिए, यहां पर कोई भी ऐसी लिमिट नहीं दी गई है Income Tax एक्ट के अंदर या किसी भी रूल के अंदर कि आप इस सर्टेन लिमिट को क्रॉस कर देंगे तो आपको नोटिस आ जाएगा। ऐसी कोई भी लिमिट कहीं पे भी नहीं दी गई है। लेकिन प्रॉब्लम कब आती है? प्रॉब्लम आती है आप जब पैसा रिसीव करते हैं। सेंड करने में कोई भी इश्यू नहीं है, आपका पैसा है, जितना मर्जी आप खर्च कर सकते हैं। रिसीव करते टाइम जब आप एक सर्टेन लिमिट को क्रॉस कर देते हैं तो आपको Income Tax की तरफ से नोटिस आ सकता है। अब यहां पे यह भी जरूरी नहीं है कि आपको नोटिस आ जाएगा अगर आपने वो लिमिट क्रॉस कर दी तो। पैसा रिसीव करने की बात करें तो उसके लिए अपन दो अलग-अलग कैटेगरी बनाते हैं। पहले वो लोग जो कोई दुकान खोल के बैठे हैं, अपने बैंक अकाउंट में पैसा रिसीव करते हैं। जरूरी नहीं है कोई दुकान खोल के ही बैठे हैं, अपने क्यूआर कोड से, अपने यूपीआई आईडी से या किसी भी तरीके से अपने बैंक अकाउंट में पैसा रिसीव करते हैं, कोई भी सर्विस देते हैं, कोई भी सामान बेचते हैं, किसी भी तरीके से अपने बैंक अकाउंट में पैसा रिसीव करते हैं। और दूसरे वो लोग जो सीएससी सेंटर, ई मित्र सेंटर, साइबर कैफे ये खोल के बैठे हैं और दूसरों का पैसा अपने अकाउंट से ट्रांसफर करते हैं और कुछ परसेंट कमीशन कमाते हैं। दोनों की अपन डिटेल में बात करेंगे। तो देखिए, अगर आपकी शॉप है या फिर आप कोई भी सामान बेचते हैं, कोई भी सर्विस बेचते हैं जिससे आपको आपके बैंक अकाउंट में पैसा रिसीव होता है, यूपीआई से हो, क्यूआर कोड से हो या किसी भी ऑनलाइन मोड से आपको बैंक अकाउंट में पैसा रिसीव होता है, तो उसकी Income Tax एक्ट के अंदर पैसा रिसीव करने की भी कोई लिमिट नहीं है। आपका बिजनेस है, गवर्नमेंट तो यही चाहेगी आप जितना बिजनेस ग्रो करो उसको उतना ज़्यादा टैक्सेस मिलेंगे, तो ऐसी कोई लिमिट नहीं है कि आप इससे ज़्यादा पैसा अपने बैंक अकाउंट में रिसीव नहीं कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आपको Income Tax की तरफ से नोटिस आ सकता है। नोटिस किस कंडीशन में आ सकता है? आपके बैंक अकाउंट में अगर बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन है, बहुत ज़्यादा पैसा आपने रिसीव किया है और आपने Income Tax पे नहीं किया और ना ही आपने कोई Income Tax रिटर्न फाइल करी, तो उस कंडीशन में आपको नोटिस भेजा जा सकता है। अब आप पूछेंगे ये बहुत ज़्यादा अमाउंट का क्या मतलब है? तो Income Tax एक्ट में ऐसी भी कोई लिमिट नहीं दी गई है, लेकिन फिर भी आपको मैं कुछ सजेशन प्रोवाइड करना चाहूँगा। अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो आपको Income Tax की तरफ से नोटिस नहीं आएगा।
अगर आप अपने अकाउंट में एक साल में टोटल पाँच लाख रुपए से ज़्यादा रिसीव करते हैं तो आपको इनकम टैक्स रिटर्न यानी कि आईटीआर फाइल कर देनी चाहिए। अब देखिए, काफ़ी लोगों को लगता है इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना मतलब गवर्नमेंट को टैक्स पे करना। ऐसा कतई नहीं होता है। इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना मतलब आप गवर्नमेंट को बस डिटेल दे रहे हैं, आपके पास ये पाँच लाख रुपए कहाँ से आए, आप बता सकते हैं चार लाख यहाँ से आए, एक लाख ही मेरा प्रॉफिट है, बस आपको वो डिटेल देनी होती है। इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने का ये मतलब नहीं होता कि आपको टैक्स पे करना है। हाँ, अगर आपका प्रॉफिट एक सर्टेन लिमिट यानी कि पाँच लाख रुपए से ज़्यादा आपका प्रॉफिट है तो ही आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। और दूसरा सजेशन ये है कि अगर आप अपने बैंक अकाउंट में पैसा रिसीव करते हैं यूपीआई से या किसी भी ऑनलाइन मेथड से और एक महीने के अंदर अगर वो अमाउंट एक लाख रुपए से ज़्यादा जाती है तो आपको ये सारी ट्रांजैक्शन जो है वो अपने बिजनेस के नाम से एक करंट अकाउंट खुलवा के करनी चाहिए। अपने पर्सनल सेविंग अकाउंट में आठ दस लाख रुपए तक की ट्रांजैक्शन होती है वो तो ठीक है, लेकिन अगर आपका बिजनेस उससे भी ज़्यादा ट्रांजैक्शन आपके सेविंग अकाउंट में करवा रहा है तो आपको वो सारी की सारी ट्रांजैक्शन अपने करंट अकाउंट से करनी चाहिए। उसके लिए आपको अपने बिजनेस का एक अलग से करंट अकाउंट खुलवाना है और सारी बिजनेस की ट्रांजैक्शन उस करंट अकाउंट से करिए और अपनी सारी पर्सनल ट्रांजैक्शन अपने सेविंग अकाउंट से करिए, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसको एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एक एग्जाम्पल के अंदर अपन दो अलग-अलग कंडीशन लेंगे। एक कंडीशन लेंगे गुड्स के लिए, यानी कि आप कोई सामान बेचते हैं। दूसरी कंडीशन लेंगे कोई सर्विसेज के लिए, आप किसी भी प्रकार की सर्विस प्रोवाइड करते हैं और उसके बदले में पेमेंट रिसीव करते हैं। अब देखिए, सपोज एक पर्सन है, वो सर्विस प्रोवाइड करता है, किसी भी प्रकार की सर्विस हो सकती है, और उसके अकाउंट में टोटल एक साल में पंद्रह लाख रुपए आए हैं, जिसमें से दस लाख रुपए तो उसको सर्विस प्रोवाइड करने से आए हैं और बाकी के पांच लाख रुपए उसको दोस्त से मिले हैं या फिर किसी भी फैमिली मेंबर से उसको पांच लाख रुपए मिले हैं, वो एक तरह से लोन है। अब इसमें ऐसा नहीं है कि पंद्रह लाख आपकी इनकम मान ली जाएगी और आपको पंद्रह लाख पर टैक्स देना पड़ेगा। नहीं, इनकम टैक्स ऐसा नहीं बोलता है। इनकम टैक्स बोलता है जो पैसा आपको लोन से मिला है उसको अलग कर दो, उसको लोन दिखाओ, तो आप उसको लोन दिखा देंगे और बाकी के जो दस लाख है उसमें अपने हिसाब से आप अपने आप प्रॉफिट बता दो कि आपका इसमें से प्रॉफिट कितना है। लेकिन जो आप प्रॉफिट बताओगे वो कम से कम पचास परसेंट होना चाहिए, यानी कि दस लाख का पचास परसेंट होना चाहिए। अब कम से कम बोल रहे हैं तो आप भी सीधा सीधा कम से कम प्रॉफिट दिखा दो, यानी कि पांच लाख रुपए आप प्रॉफिट दिखा दो। आप चाहते हो ज्यादा प्रॉफिट दिखाना तो दिखा सकते हो, लेकिन उसमें आपको टैक्स पे भी करना पड़ जाएगा, क्योंकि पांच लाख तक तो टैक्स फ्री होती है इनकम। तो इसलिए अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइड करते हैं, दस लाख रुपए तक अपने बैंक अकाउंट में रिसीव करते हैं, तो आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना है, लेकिन आपको आईटीआर फाइल कर देना है, जिससे आप एकदम सेफ हो जाएंगे। तो दस लाख रुपए से अगर आप ज्यादा अपने बैंक अकाउंट में रिसीव करते हैं सर्विस बेचकर, तो उसका आपको पचास परसेंट इनकम डिक्लेयर करना पड़ेगा और उस अकॉर्डिंग आपको इनकम टैक्स भी पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपकी टोटल सर्विस जो है, टोटल अमाउंट आपका अगर बीस लाख रुपए से ज्यादा हो जाता है, तो आपको अपने आप से जीएसटी के अंदर रजिस्ट्रेशन भी करवाना है और जीएसटी भी आपको भरना स्टार्ट करना है, नहीं तो जीएसटी की तरफ से आपको नोटिस आ सकता है। अब बात करते हैं दूसरे केस की, जो गुड्स सेल करता है, यानी कि कोई भी सामान बेचता है, कोई अपनी शॉप है, घर से बेचता है, किसी भी तरीके से कोई सामान बेचता है। सपोज एक पर्सन गुड्स सेल करता है और वो 20 लाख रुपए का सामान बेचता है कैश में, 10 लाख रुपए का सामान बेचता है ऑनलाइन पेमेंट से, जो पेमेंट उसके बैंक अकाउंट में आई है, एंड उसके पास भी 5 लाख रुपए किसी दोस्त से लोन आया है, तो टोटल उसके बैंक अकाउंट में पैसा आया है 15 लाख और गुड्स उसको कैश में पैसा आया है 20 लाख। अब देखिए 20 लाख रुपए जब तक वो बैंक में डिपॉजिट नहीं करवाता उसका गवर्नमेंट के पास रिकॉर्ड नहीं जाएगा। तो इस केस में इनकम टैक्स बोलता है 10 लाख रुपए आपका सेल्स अमाउंट है जो आपके बैंक अकाउंट में आया है, तो उसको आप अपनी मर्जी से उसका प्रॉफिट बता दो, जितना भी इसमें से आपका प्रॉफिट है आप उतना बता सकते हो, लेकिन कम से कम ये 6% प्रॉफिट होना चाहिए, यानी कि 10 लाख का 6% साठ हजार रुपए आपका इसमें से प्रॉफिट कम से कम होना चाहिए। अब आपकी मर्जी है, आप ज्यादा प्रॉफिट बताना चाहें तो बता सकते हैं, लेकिन साठ हजार रुपए अपने को कम से कम प्रॉफिट बताना पड़ेगा। अब जो 20 लाख रुपए कैश में आया था उसको अगर अपन बैंक में जमा भी करवा देते हैं तो गवर्नमेंट बोलती है आपको इसका भी प्रॉफिट जितना है वो बता दो, नहीं बताना तो कम से कम 8% इसका आपको प्रॉफिट बताना पड़ेगा। तो 20 लाख का 8% हो गया एक लाख साठ हजार रुपए। अब देखिए इस कैश को अगर आप बैंक में जमा भी करवा देते हैं तो इसकी डिटेल इनकम टैक्स तक पहुंच जाएगी और आपको सिर्फ एक लाख साठ हजार रुपए का प्रॉफिट दिखाना है। साठ हजार प्रॉफिट था आपका ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का, टोटल प्रॉफिट हो गया आपका दो लाख बीस हजार रुपए। अब देखिए इनकम टैक्स की तो लिमिट वैसे ही 5 लाख रुपए और रिटर्न फाइल करने की लिमिट भी 2.5 लाख है, यहां पर तो आपकी 2.5 लाख भी क्रॉस नहीं हुई। लेकिन आपको क्या करना है, इनकम टैक्स रिटर्न तो फाइल कर देनी है, लेकिन आपको किसी भी प्रकार का यहां पर टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। देखिए क्योंकि इनकम ही आपकी कम है तो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल भी कर देते हैं आप तो गवर्नमेंट तक सारी डिटेल पहुंच जाएगी और आपको किसी भी प्रकार का टैक्स भी नहीं लगेगा और आगे भी आप फ्यूचर में सेफ रहेंगे। और इसी अकॉर्डिंग अगर आप जो सामान बेच रहे हैं उसके अगेंस्ट आपको 40 लाख रुपए से ज़्यादा रिसीव होता है अपने बैंक अकाउंट में, तो उसके लिए आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो सिंपल सा आपको लिमिट पता चल गई होगी कब आपको आईटीआर फाइल करनी है और आपको कब इनकम टैक्स पे करना है, ताकि आपको इनकम टैक्स की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं आए। अब बात करते हैं दूसरे कैटेगरी के लोगों के लिए जो सीएससी सेंटर खोल के बैठे हैं, ई मित्र सेंटर खोल के बैठे हैं, साइबर कैफे खोल के बैठे हैं और अपने बैंक अकाउंट से दूसरों का पैसा ट्रांसफर करते हैं, टिकट बुक करते हैं, ऑनलाइन रिचार्ज करते हैं। अगर ये काम आप अपने पर्सनल सेविंग अकाउंट से करते हैं तो तुरंत आपको ये काम बंद कर देना चाहिए। छोटे लेवल पे अगर आप ये काम करते हैं, आपका ट्रांजैक्शन 5 से 10 लाख रुपए होता है पूरे साल का, तो आपको कोई भी इश्यू नहीं है। लेकिन अगर आप इसी काम को बड़े लेवल पे कर रहे हैं, आपका टोटल ट्रांजैक्शन 20 लाख से भी पार कर जाता है, तो आपको इनकम टैक्स की तरफ से नोटिस आ सकता है।
20 लाख रुपए से ज़्यादा आपके बैंक अकाउंट में आते हैं तो इनकम टैक्स वाले आपको नोटिस भेजकर पूछ सकते हैं ये 20 लाख रुपए आपके पास कहाँ से आए, तो आपको उसको डिटेल बतानी पड़ेगी और नहीं बता पाते हैं तो उसके ऊपर आपको पेनल्टी भी पे करना पड़ सकता है। लेकिन अगर आप इस बिजनेस को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। उसके लिए आपको एनपीसीआई के द्वारा अप्रूव्ड AEPS पोर्टल की मदद लेनी पड़ेगी। आप AEPS पोर्टल की मदद से ये काम सारा कर सकते हैं, अपने पर्सनल सेविंग अकाउंट से ना करें। अपने पर्सनल सेविंग अकाउंट से करते हैं तो जितना भी आपका ट्रांजैक्शन होता है, जितना भी पैसा आप रिसीव करते हैं वो सारा आपका इनकम माना जाता है। लेकिन आप AEPS पोर्टल की मदद से करते हैं तो आपकी जो भी कमीशन इनकम होएगी वो ही सिर्फ आपकी इनकम मानी जाएगी और उसमें से भी आपका जो खर्चा वगैरह लगा है वो आपको डिडक्शन करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आप अपने बैंक अकाउंट से ट्रांजैक्शन करते हैं उसको बंद करके अपने बैंक अकाउंट से पैसा अपने AEPS वॉलेट में ऐड करिए, वहां पे सारी ट्रांजैक्शन करिए, सारी कस्टमर की जितनी भी ट्रांजैक्शन होती है वो सब करिए, कमीशन इनकम कमाइए और बाकी जो पैसा बचता है वो वापस अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। ये ट्रांजैक्शन आपकी काउंट नहीं होगी, इस केस में सिर्फ आपका कमीशन इनकम काउंट किया जाएगा और उसमें भी आप 50% तक उसको इनकम दिखा सकते हैं। सपोज आपने कमीशन इनकम कमाई 10 लाख रुपए, तो आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते टाइम वहां पर डिक्लेयर कर सकते हैं 50% इसमें हमारा खर्चा आ गया ये सब करने का, तो आपकी नेट इनकम जो मानी जाएगी वो 5 लाख रुपए ही मानी जाएगी और आपको किसी भी प्रकार का टैक्स पे नहीं करना पड़ता है क्योंकि 5 लाख रुपए तक की इनकम टैक्स फ्री होती है।